Welcome everyone to the series of class six science, जहाँ पे कि अभी तक हम क्लास सिक्स साइंस के ग्यारह चैप्टर पढ़ चुके हैं। आज से हम शुरू करेंगे चैप्टर नंबर 12 जो कि है Electricity And Circuits। तो Electricity तो हमें पता ही है क्या होता है, है ना, बिजली। आज के टाइम में बिना Electricity के हमारे मोस्टली सारे काम इम्पॉसिबल हो गए हैं। मतलब कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में हमें Electricity की जरूरत पड़ ही जाती है, है ना। चलिए ठीक है, चलिए शुरू करते हैं chapter. Okay, so we use electricity for many purposes to make our task easier. For example, we use electricity to operate pumps that lift water from the wells or from ground level. Yeah. So we use electricity for many purposes to make our task easier, है ना। For example, uh, electricity हम पंप में पंप्स को ऑपरेट करने के लिए यूज करते हैं, है ना। पानी चाहिए तो पाइप के लिए पंप्स चाहिए, पंप्स किससे चलेंगे? Electricity से, ठीक है। इनफैक्ट पंप से, अ, जब ग्राउंड वाटर से अपने उ-, अ, छत का जो टैंक होता है वो भरने के लिए भी हमें क्या चाहिए? Electricity चाहिए, तभी ना पंप से पानी पहुंचेगा ऊपर टैंक में, ठीक है। सो, हमें क्या करना है, हमें एक लिस्ट तैयार करनी है, ठीक है, जिसमें हम लिखेंगे कि हमारे डेली यूज में जो काम हो रहे हैं उनमें से कितने हैं जो कि Electricity के यूज से हो रहे हैं, ठीक है। Okay, so electricity makes it possible to light our homes, roads, offices, markets and factories even after sunset. ठीक है, पिछले चैप्टर में जहाँ पे हम लाइट की बात कर रहे थे, ठीक है, अब लाइट का सोर्स क्या है हमारे पास? नेचुरल सोर्स की अगर बात करें तो सन, ठीक है। अब सन नहीं है, सनसेट हो गया है, अब कहाँ से लेके आए लाइट, अब क्या करें? तो Electricity की हेल्प से रात के टाइम जब अंधेरा हो जाता है, जब सन नहीं होता है, उस टाइम पे भी लाइट जलाना पॉसिबल हो, हो गया है आज के टाइम पे, ठीक है। आप लोग इमेजिन करिए पहले के टाइम जब रात में बिल्कुल भी लाइट नहीं होती थी तो क्या होता था, हम्म, घर में चिमनी या फिर मोमबत्तियां, दिए, ये सारे चीजें, चीजों को जला के काम किया जाता था, ठीक है। This helps us to continue working at night. तो आजकल तो हमारा लाइफस्टाइल ही ऐसा हो गया है, इवन अभी देखो अंधेरा हो गया है ना, पर फिर हम क्या कर रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं, है ना। तो फिर ये किस वजह से पॉसिबल हो पा रहा है? ये पॉसिबल हो पा रहा है लाइट के वजह से, है ना। और लाइट किस वजह से आ पा रही है अभी? लाइट अभी आ पा रही है Electricity की वजह से, है ना। ओके।
So a power station provides us with electricity. However, the supply of electricity may fail or it may not be available at some places. ठीक है, हमें Electricity कहाँ से मिलती है? पावर स्टेशन से मिलती है, ठीक है। पर कई बार ही देखो जब बिजली कट जाती है कोई भी रीजन की वजह से, या कुछ ऐसी जगह है जहाँ पे कि अभी तक भी बिजली नहीं पहुँची है, है ना। ज्यादातर जगह पे पहुँच गई है, पर कुछ जगह ऐसी हैं जहाँ पे अभी तक बिजली नहीं पहुँची है, या फिर ऐसी जगह जहाँ पे कि बिजली अभी तक बहुत कम पहुँची है, ठीक है। मतलब बहुत ही दिन में एक घंटा दो घंटा बहुत कम आती है, ठीक है। पर धीरे धीरे होपफुली वर्ल्ड के हर कोने में Electricity पहुँच जाएगी। In such situation a torch is sometimes used for providing light. जब लाइट कट जाती है तो हम क्या करते हैं? अभी तो मोबाइल है, मोबाइल की टॉर्च का हम यूज करते हैं, या फिर दूसरा क्या ऑप्शन है हमारे पास, जो नॉर्मल टॉर्च होती है, है ना, हम वो टॉर्च से लाइट जलाते हैं, है ना। जब भी लाइट चली जाती है, अंधेरा हो जाता है, तो हम टॉर्च का यूज करते हैं। A torch has a bulb that lights up when it, it is switched on. तो टॉर्च में एक बल्ब होता है जो कि लाइट अप कर देता है जब उसका हम स्विच चालू करते हैं, ठीक है। अब ये टॉर्च में Electricity कहाँ से आ रही है, टॉर्च का बल्ब कैसे जल पा रहा है, ठीक है। तो अब पूरे लेसन में हम यही पढ़ेंगे, डिफरेंट पार्ट्स पढ़ेंगे, ठीक है, जैसे इलेक्ट्रिक सेल, स्विच, ठीक है। <clears throat> ओके, तो फर्स्ट हम पढ़ते हैं इलेक्ट्रिक सेल। तो electricity to the bulb in a torch is provided by electricity cell, ठीक है। अब बल्ब में Electricity कैसे पहुंचाई जा रही है? इलेक्ट्रिक सेल के हेल्प से, ठीक है। Electric cells are used in alarm clocks, wrist watches, transistor radios, cameras and many other devices. Cell आप सबने देखा ही होगा, हमारे वॉच में सेल डलता है, इनफैक्ट जो वॉल क्लॉक्स होती हैं उनमें भी सेल डलता है, और भी बहुत सारी चीजें आपके अराउंड ऐसी होंगी जिनमें कि सेल यूज होता है, ठीक है। कभी ध्यान से देखा है उस सेल को? तो उस पे एक स्मॉल मेटल कैप होती है एक साइड पे, और एक साइड पे ना मेटल डिस्क होती है, ठीक है। एक साइड पे मेटल कैप होती है और एक साइड पे मेटल, मेटल डिस्क होती है, ठीक है। और आप ये भी नोटिस करोगे कि उस पे एक पॉजिटिव साइन होता है और एक नेगेटिव साइन मार्क होता है इलेक्ट्रिक सेल पे, ठीक है। तो जो कैप का साइड है इलेक्ट्रिक सेल का वो पॉजिटिव टर्मिनल है, ठीक है, और जो डिस्क का साइड है वो नेगेटिव टर्मिनल है, ठीक है। So all electric cells have two terminals, a positive terminal and a negative terminal, ठीक है। अब कोई भी सेल है तो हर सेल में एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव टर्मिनल होता है। An electric cell produces electricity from the chemical stored inside it. तो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक सेल कैसे बिजली प्रोड्यूस करती है? उसके अंदर कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं जिसकी की वजह से वो Electricity प्रोड्यूस करती है। When the chemicals in the electric cell are used up, the electric cell stops working.
या प्रोड्यूसिंग Electricity. ठीक है, अब जब वो Electricity का जो केमिकल, जो सेल के अंदर जो केमिकल है, अब वो केमिकल पूरा यूज हो जाएगा तो फिर अब कैसे काम कर पाएगा सेल। ठीक है, तो इसीलिए जब वो सारा केमिकल यूज हो जाता है, खत्म हो जाता है, तो उसके बाद में हमारा इलेक्ट्रिक सेल Electricity प्रोड्यूस करना बंद कर देता है। Okay, so the electric cell then has to be replaced with a new one. ठीक है, घर में देखते हैं ना, बोलते हैं जब जो हमारे वॉल क्लॉक रहती है उसका सेल बोलते हैं ना, सेल खत्म हो गया, नया सेल डालना है। तो बेसिकली वो सेल नहीं खत्म होता है, सेल के अंदर का केमिकल जो है वो पूरा यूज हो जाता है, तो इसीलिए हमें उसमें नया सेल डालना पड़ता है पुराने सेल को हटा के। A torch bulb has an outer case of glass that is fixed on a metallic base. <clears throat> तो फिर एक टॉर्च का बल्ब होता है, उसमें एक आउटर केस होता है, ठीक है, which is attached on a metallic base. ठीक है, तो ये आपको बल्ब की डायग्राम दिखाई हुई है। ठीक है, तो इसमें यहाँ पे अंदर फिलामेंट्स दिख रहे हैं और ये क्या है, ये टर्मिनल्स हैं। ओके, सो ये दो टर्मिनल्स हैं और ये फिलामेंट्स है। सो अब फिलामेंट क्या है, the thin wire that gives off light is called filament. Filament क्या है, जो थिन वायर जो कि लाइट देता है ना, इस पे ही बेसिकली लाइट जलती है, पर वो हमें पूरे बल्ब में दिखाई देती है। ठीक है, तो जो फिलामेंट वो होता है जो थिन वायर जो कि लाइट देता है। ठीक है, the filament is fixed to two thicker wires which are provide, which also provide support to it. ठीक है, अब हमारे, अ, जो फिलामेंट होता है वो दो मोटे तारों पे होता है, ठीक है, जो कि उसको सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। One of these thick wire is connected to the metal case at the base of bulb. तो उनमें से एक वायर जो है वो बल्ब, अ, <clears throat> बल्ब के बेस पे मेटल केस जो होता है उससे कनेक्टेड होता है। ठीक है, और जो दूसरा वाला होता है it is connected to the metal tip of the, at the centre of the base. ठीक है, तो एक कहाँ पे कनेक्टेड है, metal tip at the centre of the base, और दूसरा है to the metal case at the base of the bulb. ठीक है, so the base of the bulb and the metal tip of the base are two terminals of the bulb. तो अब ये दोनों क्या है, ये बल्ब के दो टर्मिनल है। These two terminals are fixed in such a way that they do not touch each other. पर अब ये दोनों ही ऐसे कनेक्टेड है कि वो एक दूसरे को टच नहीं करें। ठीक है, the electric bulb used at home also have a similar design. तो यहाँ पे क्या हुआ दिया हुआ है, यहाँ टॉर्च का बल्ब दिया हुआ है, ठीक है। अब जो हमारे घर में जो बल्ब होते हैं उनका भी कुछ ऐसा ही डिजाइन होता है, ठीक है। उसमें भी फिलामेंट्स और टर्मिनल्स प्रेजेंट होते हैं। Thus both electric cell and the bulb have two terminals each, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक बल्ब और इलेक्ट्रिक सेल दोनों में ही दो टर्मिनल होते हैं, ठीक है। इसमें भी हमारे दो टर्मिनल थे, पॉजिटिव टर्मिनल, नेगेटिव टर्मिनल, ठीक है। इसमें भी हमारे दो टर्मिनल है, कौन कौन से? मेटल बेस, ठीक है, और दूसरा क्या है? Metal tip at the centre of the base, ठीक है। The base of the bulb and the middle tip of the base, ये दो टर्मिनल हुए हमारे बल्ब के। सो, अब नेक्स्ट पार्ट पे आ जाते हैं। A bulb connected to an electric cell, ठीक है। तो इसमें आप एक एक्टिविटी कर सकते हो, आपको four length of electric wire लेना है, ठीक है, जो कि डिफरेंटली कलर्ड प्लास, प्लास्टिक कवरिंग होनी चाहिए जिनमें डिफरेंट कलर्स की, ठीक है। उसमें से थोड़ी थोड़ी प्लास्टिक कवरिंग आप हटा दीजिए from each length of wire at the ends, ठीक है। एंड पर जैसे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ तक तो कवरिंग प्रेजेंट है दोनों ही वायर में, रेड वाले में और ब्लू वाले में, पर उसके आगे से कवरिंग हटाई हुई है। तो आपको भी ऐसे ही करना है। This would expose the metal wires at the end of each length. तो यहाँ पे ये एक्सपोज हो गए हैं, इन पे कोई कवरिंग नहीं है। Fix the expose part of two wires to the cell and the other two of the bulb, ठीक है। अब आपको क्या करना है, एक्सपोज्ड पार्ट जो है दोनों वायर के उसको सेल पे लगाना है और दूसरे को क्या करना है आपको बल्ब पे, ठीक है। You can stick the wires to the bulb with the tape use by electricians, ठीक है। अब इलेक्ट्रिशियंस जो टेप यूज करते हैं ना, आप उनकी उस टेप की हेल्प से वायर्स को बल्ब पे चिपका भी सकते हो, ठीक है। यूज रबर बैंड्स और tapes to fix the wires to the cell. आप टेप या रबर बैंड का यूज कर सकते हैं, ठीक है, फिक्स करने के लिए। Now connect the wires fix to the bulb with those attach to the cell six different ways as shown in the picture, ठीक है। अब आप है ना, आपने डिफरेंट लिए, ठीक है, वायर्स, दो को आपने बैटरी से कनेक्ट किया, दो को बल्ब से कनेक्ट किया। अब आप इन दोनों को आपको ज्वाइन करना है, ठीक है। आप डिफरेंट वेज दे रखे हैं यहाँ पे, ठीक है, इन इन डिफरेंट वेज से आपको ज्वाइन करना है। और फिर आप देखोगे कि कुछ कंडीशंस ऐसी हैं जिनमें आपका बल्ब ग्लो होगा और कुछ कंडीशन ऐसी है कि जिनमें आपका बल्ब ग्लो नहीं होगा, ठीक है। Now carefully look at the arrangement in which the bulb glows. Compare this with the in the bulb does not glow, ठीक है। तो अब आपको पहले देखना है किसमें होता है बल्ब ग्लो, किसमें नहीं होता है, देन आप कंपेयर कीजिए। Keep the tip of your pencil on the wire near one terminal of the electric cell for arrangement.
ठीक है, तो आप मेटल, अपने पेंसिल का मेटल टिप रखिए, सॉरी पेंसिल का टिप रखिए, ठीक है, along the wire all the way to the bulb. Now from the other terminal of the bulb, move along the other wire connected to the cell. Repeat this exercise for all the other arrangements. ठीक है, अब आपको यही रिपीट करते जाना है। सो, फिर आप देखोगे कि did the bulb glow for the arrangement in which you could not move the pencil from one terminal to other. ठीक है, अब ये चीज आपको खुद आप करेंगे एंड then आप देखेंगे कि कौन कौन से कंडीशन में बल्ब ग्लो हुआ और कौन से कंडीशन में बल्ब ग्लो नहीं हुआ। अब नेक्स्ट हमारा पार्ट है electric circuit. ठीक है, तो नेक्स्ट हम शुरू करते हैं एन electric circuit. ठीक है, तो अभी हमने जो एक्टिविटी की उसमें हमने क्या किया था, हमने बल्ब और सेल को कनेक्ट किया था, है ना। तो यहाँ पे क्या लिखा है, we connected one terminal of the electric cell to the other terminal through wires passing to and from electric bulb. ठीक है, तो फिर अब हमने अरेंजमेंट्स देखे ही थे, हमने करके देखा कैसे किया हमने। तो फर्स्ट वाले में और लास्ट वाले में क्या हुआ है, फर्स्ट और लास्ट वाले में the two terminals of electric cell were connected to the two terminals of the bulb. ठीक है, इलेक्ट्रिक सेल के जो दो टर्मिनल हैं वो इलेक्ट्रिक बल्ब के दो टर्मिनल पे ज्वाइन हुए हैं दोनों ही पिक्चर्स में। ठीक है, और यही दोनों ऐसी कंडीशंस हैं जब दोनों टर्मिनल्स जो हैं ज्वाइन किए गए हैं तब electricity पास हुई है। बाकी सभी कंडीशन में जहाँ पे कुछ भी एक टर्मिनल किसी तरीके से नहीं ज्वाइन हो पाया है तो फिर वहां पे सर्किट कंप्लीट नहीं हुआ है, हमारा बल्ब ग्लो नहीं हुआ है। ठीक है, तो two terminals of the electric cell were connected to the two terminals of the bulb. Such an arrangement is an example of electric circuit. ठीक है, तो electric circuit क्या होता है, जहां पे हमारा करंट जो है या electricity जो है पूरी पास हुई है, ठीक है, और हमें रिजल्ट क्या मिला, हमारा बल्ब ग्लो हुआ, तो हमारा हमारा electric circuit complete हो गया। ठीक है, the electric circuit provides a complete path of electricity to pass between the two terminals of the electric cell. ठीक है, तो ये क्या बोल रहा है, the electric circuit provides a complete path for electricity to pass between the two terminals of the cell. ठीक है, तो ये बोल रहे हैं कि Electric circuit में क्या होता है, एक कंप्लीट पाथ होता है, ठीक है। मतलब कौन सा, किस चीज का कंप्लीट पाथ होता है, जहाँ पे electricity पास हो सकती है। Electricity पास मतलब करंट फ्लो हो सकता है, ठीक है, between the two terminals of electric cell. मतलब इलेक्ट्रिक सेल के दो टर्मिनल के बीच में जब इलेक्ट्रिक current फ्लो कर सकता है, अपना पाथ कंप्लीट कर सकता है, उसे हम बोलते हैं electric circuit, ठीक है। The bulb glows only when current flows through the circuit. अब करंट जब फ्लो करता है circuit से तभी हमारा बल्ब ग्लो होगा, ठीक है। अब करंट कब फ्लो करेगा circuit से, जब हमारा circuit कंप्लीट होगा, ठीक है। Circuit कब कंप्लीट होगा, जब हमारे दोनों टर्मिनल्स ज्वाइन होंगे, ठीक है। In an electric circuit the direction of current is taken to be from the positive to the negative terminal of electric cell, ठीक है। अब circuit में करंट अब कहाँ से कैसे पास होता है, circuit में करंट पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ फ्लो होता है, ठीक है। ये क्या था हमारा, पॉजिटिव टर्मिनल था, ठीक है। तो पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ हमारा करंट फ्लो होता है, ठीक है। When the terminals of the bulb are connected with that of electric cell by wires, the current passes the filament this may glow. ठीक है, जब बल्ब के टर्मिनल जो हैं वो इलेक्ट्रिक सेल से कनेक्टेड होते हैं वायर के थ्रू, ठीक है। तो करंट पास होता है किससे, जो हमने बल्ब में अभी फिलामेंट देखा था ना, फिलामेंट से जब करंट पास होता है तब हमारा बल्ब ग्लो करता है। Okay, clear. Even if it is connected to the cell. ठीक है, तो कभी कभी क्या होता है, हमारा circuit कंप्लीट होता है, ठीक है, हमारा बल्ब हमारे सेल से कनेक्टेड होता है, पर फिर भी हमारा बल्ब ग्लो नहीं करता है। अब क्या रीजन हो सकता है उसका, उसका रीजन हो सकता है कि बल्ब हमारा फ्यूज हो गया है, ठीक है। So an electric bulb may fuse due to many reasons. One reason for a bulb to fuse is break in its filament, ठीक है। अब फ्यूज होना क्या होता है कि उसका फिलामेंट ब्रेक हो गया हो सकता है, ठीक है। बल्ब फ्यूज होने के बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, जिसमें से एक है break in its filament. A break in the filament of an electric bulb means a break in the path of the current, ठीक है। अब फिलामेंट ब्रेक हो गया, उसका जो ना हमारा, अब जब यहाँ से हमारा सर्किट ही रुक गया, अभी फिलामेंट हमारा यहाँ पे ब्रेक हो गया है, सर्किट हमारा कंप्लीट नहीं हो रहा है, तो करंट कैसे फ्लो करेगा, ठीक है। तो इसीलिए फिर क्या होगा, <clears throat> हमारा बल्ब ग्लो नहीं करेगा। A break in filament of an electric bulb means a break in the path of the current between the terminals of the electric cell. ठीक है, इलेक्ट्रिक सेल के टर्मिनल्स के बीच में कहीं से भी पाथ अगर ब्रेक हो जाएगा तो फिर बल्ब ग्लो नहीं करेगा, सर्किट कंप्लीट नहीं होगा। Therefore, a fused bulb does not light up as no current passes through the filament. इसीलिए जो बल्ब हमारा फ्यूज हो जाता है वो ग्लो नहीं करता, वो लाइट अप नहीं होता। क्यों? क्योंकि करंट ही पास नहीं हो रहा है, सर्किट कंप्लीट नहीं हो रहा है, तो फिर बल्ब ग्लो कैसे करेगा, ठीक है। तो फिर अगर अब हम देखें तो हमने यहाँ पे जो देखे थे, ठीक है, अब ये दो कंडीशन है जिनमें कि बल्ब ग्लो हुआ, ठीक है। अब one two three and four, अब इन फोर कंडीशंस में क्यों बल्ब ग्लो नहीं हो रहा है? इन फोर कंडीशंस में बल्ब इसलिए ग्लो नहीं हो रहा है क्योंकि सर्किट ही कंप्लीट नहीं हुआ है, ठीक है। यहाँ पे सर्किट यहाँ से ब्रेक हो रखा है, ठीक है, और इस वाले में इस पॉइंट पे सर्किट हमारा ब्रेक हो रखा है, यहाँ पे भी हमारा सर्किट कंप्लीट नहीं है, है ना। ये वाला वायर कहाँ जा रहा है, और इस वाले पिक्चर में भी हमारा सर्किट कंप्लीट नहीं है। तो इन चारों पिक्चर में हमारा सर्किट जो है कंप्लीट नहीं हुआ है, जिस वजह से क्या हुआ है, हमारा बल्ब ग्लो नहीं हुआ है, ठीक है। चलो ये हो गया। So now move the bulb away from the terminal of the electric cell. Does the bulb remain lighted? Is this not similar to what you do when you switch on your torch on or off? ठीक है, तो यहाँ पे एक एक्टिविटी दी है, ठीक है, तो ये एक्टिविटी आप परफॉर्म करेंगे, तो उसके बाद में यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है जो कि आप आंसर कर पाएंगे, ठीक है। अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट पोर्शन पे, वो क्या है हमारा इलेक्ट्रिक स्विच।
तो अब हम आ जाते हैं इलेक्ट्रिक स्विच पे, ठीक है। So we had an arrangement for switching on and off our homemade torch by moving the base of the bulb away from the tip of the cell. तो अभी जो यहाँ पे एक्टिविटी की थी, ठीक है, इसमें क्या किया था हमने, घर टॉर्च बनाई थी खुद से, ठीक है। चलिए तो अब हम इसको पढ़ लेते हैं कि क्या लिखा है यहाँ पे। Take a torch bulb and a piece of wire, ठीक है, आपको क्या लेना है, एक टॉर्च बल्ब लेना है और एक पीस ऑफ वायर लेना है। Remove the plastic covering at the two ends of the wire as you did before, ठीक है। तो हमें क्या करना है, एंड से हमें एंड से ये, अ, जो हमारा प्लास्टिक कवरिंग था वो हटा देना है, ठीक है। किसका प्लास्टिक कवरिंग हटा देना है, हमारे जो वायर्स हैं उसका प्लास्टिक कवरिंग हमें हटा देना है, ठीक है। Okay, so wrap one end of the wire around the base of an electric bulb, ठीक है। एक को क्या करेंगे आप, एक एंड को आप बेस के अराउंड, अ, बल्ब के बेस के अराउंड रैप करेंगे और दूसरे वाले को क्या करेंगे आप इलेक्ट्रिक सेल के नेगेटिव टर्मिनल से ज्वाइन करेंगे, ठीक है, using a rubber band. Now bring the tip of the base of the bulb, that is its other terminal, in contact with the positive terminal of the cell, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अ, आपको जो, अ, टिप ऑफ द बेस है बल्ब का, ठीक है, मतलब जो दूसरा टर्मिनल है, ठीक है, which is, uh, which is in contact with the positive terminal of the cell. तो अब आपको देखना है कि वेदर द, uh, टॉर्च ग्लोज, ठीक है, और न-, uh, whether it is not glows, ठीक है। और उसके बाद में आप बल्ब को अभी मूव करके देखिए टर्मिनल से इलेक्ट्रिक सेल के, और अभी भी चल रही है, ठीक, आपको देखनी है। ओके, तो अब इलेक्ट्रिक, अ, स्विच हम कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। तो this was a simple switch but not very easy to use. We can make another simple and easy switch to use in our circuit, ठीक है। तो अभी हमने वहां पे स्विच बनाया था, ठीक है, मतलब moving the base of the bulb away from the tip of cell, क्या हो रहा था, हमारी बल्ब, अ, उसके बाद ग्लो नहीं हो रही थी, है ना। तो फिर अभी हम क्या करेंगे, हम एक और स्विच बनाएंगे, ठीक है। तो क्या करना है, आपको दो ड्राइंग पेन्स लेनी है, ठीक है, एक सेफ्टी पिन लेनी है और दो वायर लेना है, ठीक है, और एक स्मॉल शीट ऑफ थर्मोकॉल लेना है या फिर, अ, वुडन बोर्ड लेना है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, Insert a drawing pin into the ring at the one end of the safety pin and fix it to the thermocol sheet. तो अब आपको क्या करना है, जो ड्राइंग पिन ली है उसको एक, एक एंड में डाल देना है आपको अ, <clears throat> अपने सेफ्टी पिन के, और फिर उसको थर्माकोल में लगा देना है, ठीक है। अब आप you have to make sure that the safety pin can be rotated freely, ठीक है, सेफ्टी पिन आपकी रोटेट कर सके इतना आपको फ्रीली लगाना है, ठीक है। Now fix the other drawing pin on the thermocol sheet in a way that the free end of the safety pin can touch it. ठीक है, अब आपको इस तरीके से दूसरे पिन को उस पर लगाना है कि आपका सेफ्टी पिन जो है इसको जब अगर हम सेफ्टी पिन को इधर लाएँगे तो फिर ये इसको टच कर सके, ठीक है। The safety pin fixed in this way would be your switch in this activity. तो ये क्या है, आपकी सेफ्टी पिन जो है ये आपका स्विच है। Now make a circuit by connecting an electric cell and a bulb with this switch. ठीक है, अब क्या करना है आपको, आपको सर्किट बनाना है पूरा, ठीक है। तो क्या करेंगे, आप एक इलेक्ट्रिक बल्ब लेंगे और आप एक इलेक्ट्रिक सेल लेंगे, ठीक है, और आप क्या करेंगे, अपना सर्किट कंप्लीट करेंगे। अब आपको क्या करना है, rotate safety pin so that it's free and touches the other drawing pin, ठीक है। What do you observe, now move the safety pin away. आपको क्या करना है, आप सेफ्टी पिन को ऐसे लेके आना है कि वो इस पिन को टच करे, ठीक है, ऐसे लेके आएँगे कि वो सेफ्टी पिन को टच, मेरी ड्राइंग पिन को टच करे, फिर आप उसको अवे लेके जाएँगे, ठीक है, फिर आप उसको अवे लेके जाएँगे। तो आप क्या देखेंगे, आप देखेंगे कि सेफ्टी पिन ने जो है वो भी एक गैप कवर किया है बीच में, ठीक है, जिसके वजह से क्या हुआ है, जब सेफ्टी पिन आपके ड्राइंग पिन को ज्वाइन करती है तो आपका सर्किट कंप्लीट हो जाता है and your bulb close. Whereas जब आप उसको दूर कर देते हो, ठीक है, तो करंट यहाँ से ब्रेक हो जाता है, आपका सर्किट ब्रेक हो जाता है, ठीक है, जिसके की वजह से आपका बल्ब ग्लो नहीं करता है, ठीक है। तो जब आपका सेफ्टी पिन ड्राइंग पिन को टच कर रहा है उस टाइम पे आपका बल्ब जब ग्लो कर रहा है उस कंडीशन को आप बोलोगे आपका स्विच ऑन है, और जब आपका सेफ्टी पिन मूव कर रहे हो आप उससे दूर और आपका बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है, वो कंडीशन कैसी है, आपका स्विच ऑफ है, ठीक है। चलिए ये हमने पढ़ लिया, डन।
अब उसके बाद में सिंपल डेफिनेशन देख लेते हैं। A switch is a simple device that either breaks the current or completes it. ठीक है, तो सेफ्टी यहाँ पे हमने जो स्विच बनाया उसने क्या किया, अब जब वो इस कंडीशन में है हमारा सर्किट जो, तब हमारा सर्किट कंप्लीट करा है सेफ्टी पिन ने या स्विच ने, ठीक है, और जब वो दूर है पिन से तो उसने हमारा सर्किट ब्रेक किया है, ठीक है। तो क्या हुआ, स्विच हमारा सर्किट ब्रेक कर सकता है और हमारा सर्किट कंप्लीट कर सकता है। तो a switch is a simple device that either breaks the circuit or completes it. The switch use, uh, uses used in lighting of electric bulbs and other devices in homes work on the same principle, although the design are more complex. तो आप हमारे घरों में जो स्विच होते हैं, ठीक है, जिनसे हम फैन, लाइट या कुछ भी ऑन करते हैं, तो वो स्विचेस भी कुछ ऐसे ही होते हैं, वो इसी प्रिंसिपल पे वर्क करते हैं, पर उनकी डिजाइन थोड़ी सी और कॉम्प्लेक्स होती है, ठीक है। अब देखते हैं इलेक्ट्रिक कंडक्टर्स और इंसुलेटर्स क्या होता है, ठीक है। कंडक्टर्स नाम से ही पता चल रहा है, ठीक है, कंडक्टर जो कुछ कंडक्ट कर रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम electricity की बात करें, इलेक्ट्रिक कंडक्टर और इंसुलेटर की बात कर रहे हैं ना, तो इलेक्ट्रिक कंडक्टर्स वो डिवाइस होते हैं जो electricity को कंडक्ट करते हैं, मतलब जिनके थ्रू electricity पास हो सकती है, ठीक है। और इंसुलेटर वो डिवाइसेस होते हैं जिनके थ्रू electricity पास नहीं हो सकती, ठीक है। एग्जाम्पल, कोई भी मेटल होगा तो वो कंडक्टर का काम करेगा, वेयर इज रबर इंसुलेटर का काम करेगा, ठीक है। So in all our activities we have used metal wires to make a circuit, ठीक है। Suppose we use a cotton thread instead of a metal wire to make a circuit. Do you think that the bulb will light up in such a circuit? No. क्यों? क्योंकि अभी मैंने आपको बताया इलेक्ट्रिक कंडक्टर और इंसुलेटर क्या होता है, ठीक है। तो हमारा जो मेटल के वायर हैं वो इलेक्ट्रिक कंडक्टर हैं, ठीक है, वेयर इज जो हमारा थ्रेड है कॉटन का वो इंसुलेटर है, तो वो हमारे सर्किट को कंप्लीट नहीं करेगा, जिस वजह से हमारा बल्ब ग्लो नहीं करेगा। What materials can be used in electric circuit so that the current can pass through them? ठीक है, तो अभी देखते हैं। अब यहाँ पे ना इस एक्टिविटी में आपको डिफरेंट चीजें यूज करके दिखाई हैं, ठीक है। और जैसे कि <clears throat> यहाँ पे आपको एक चाबी जो कि मेटल की बनी होती है, ठीक है, वो आपको यूज करके दिखाया हुआ है, जिससे कि आपका करंट फ्लो हो जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपका सर्किट कंप्लीट हो गया, ये एक कंडक्टर है, ठीक है, ओके, कंडक्टर है तो electricity पास होगी, तो फिर आपका बल्ब ग्लो करेगा। वेर इज इस वाले में क्या हो रहा है, इस वाले में यहाँ पे क्या हो रहा है, आपका बल्ब ग्लो कर रहा है कि नहीं कर रहा है?
हम्म, नहीं कर रहा, ठीक है। So collect samples of different types of materials such as coins, cork, rubber, glass, keys, pins, plastic scale, wooden block, aluminium foil, candle, sewing needle, thermocol, paper, pencil, lead. ठीक है, one by one bring the free end of the wire of your tester in contact with two ends of the sample. ठीक है, हमने जो टेस्टर यहाँ पे लिया है, ठीक है, जिसमें यहाँ पे अभी हमने क्या किया, हमने नेल, सॉरी, हमने की लगा के देखी है, चाबी लगा के देखी है, ठीक है, चेक करने के लिए कि हमारी, अ, सर्किट इसको यूज करके कंप्लीट होती है कि नहीं होती। तो वैसे ही आप डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल्स यहाँ पे ज्वाइन करके देखेंगे आपके टेस्टर में, ठीक है, और आपको पता चलेगा कि वो electricity कंडक्ट कर सकता है कि नहीं, आपका सर्किट कंप्लीट हो रहा है कि नहीं, ठीक है। One by one bring the free ends of the wires of your tester in contact with two ends of the sample, ठीक है, ये जितने भी सैंपल्स आप इनमें से कलेक्ट करके कर पाओ आप करिएगा, ठीक है। Make sure that the two wires do not touch each other while you are doing so, ठीक है। अब आपको दोनों वायर्स को ही टच नहीं कर देना, ठीक है। अब आप जो भी मटेरियल्स यूज करेंगे आप उनकी लिस्ट बनाएँगे, ठीक है। फिर आप क्या देखेंगे, the bulb does not glow when the free ends of the wire are in contact with some of the materials you have tested, ठीक है। कुछ मटेरियल के कांटेक्ट में आने पर हमारा बल्ब ग्लो नहीं करेगा, ठीक है। अब वो मटेरियल कौन से होंगे, अब वो मटेरियल हमारे होंगे इंसुलेटर, ठीक है। On the other hand, some materials allow electric current to pass through them, which is indicated by glowing bulb. Materials which allow electric current to pass through them are conductors. ठीक है, whereas कुछ मटेरियल्स, अ, ऐसे हैं जिन्होंने electricity पास होने दी, ठीक है, और जिनके थ्रू electric current पास हुआ उन मटेरियल्स को हम बोलेंगे कंडक्टर्स ऑफ electricity, ठीक है। और whereas insulators do not allow electric current to pass through them, ठीक है। Whereas insulator क्या करते हैं, इंसुलेटर, अ, electric current पास नहीं होने देते, ठीक है। विद द हेल्प ऑफ, अ, जो टेबल आपने बनाई है, name the material that are conductors of electricity and also those which are insulator, ठीक है। अब कंडक्टर्स और इंसुलेटर की लिस्ट आप बनाएँगे, ओके। तो कंडक्टर्स पता है क्या होता है, जिनके थ्रू electricity पास होगी, और इंसुलेटर जिनके थ्रू, अ, जिनके थ्रू electricity पास नहीं होगी, ठीक है। सो क्या कंक्लूड करते हैं, the materials are conductors and which are insulators, ठीक है। तो आप देखेंगे जब करके तो आपको पता चलेगा, ठीक है।
ओके, सो <clears throat> अब आपको समझ में आ जाएगा कि कॉपर, एल्यूमिनियम या फिर कोई अदर मेटल्स के वायर्स ही क्यों बनाए जाते हैं, because they are conductors of electricity. अगर हम उसके जगह कॉटन का थ्रेड ले लेंगे या प्लास्टिक का वायर बना के लेंगे तो वो अ, हमारे सर्किट को कंप्लीट ही नहीं करेगा, तो इलेक्ट्रिसिटी उससे पास ही नहीं होगी, ठीक है। Okay, so conductors and insulators are completely important for us, ठीक है। Uh, switches, electric bulbs and sockets are made up of conductors. On the other hand, rubber and plastic are used for covering electric wires, plug, top switches and other parts of the electric appliances which people might touch. ठीक है, अब कंडक्टर्स और इंसुलेटर्स दोनों ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इलेक्ट्रिसिटी पा, पास करने के लिए, सर्किट कंप्लीट करने के लिए कंडक्टर्स जितने ज़्यादा ज़रूरी हैं, इलेक्ट्रिसिटी से हमें बचाने के लिए इंसुलेटर भी उतने ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। अब हमारे जो स्विच होते हैं, ठीक है, अब स्विच हमारे खुले ही रहेंगे, कंडक्टर्स किसी ने उन्हें टच कर दिया, ठीक है, तो क्या होगा, करंट हमारी बॉडी से, बॉडी को करंट लग जाएगा, है ना। तो वैसे ही जो बाकी की चीजें रहती हैं, ठीक है, जैसे कि हमारे जो वायर मेट वायर्स किसके मेटल्स के बनते हैं, है ना, वायर्स तो मेटल के बनते हैं, पर उसके बाद में उनपे जो कवरिंग होती है वो प्लास्टिक की होती है। क्यों? तो हमें इलेक्ट्रिक करंट या इलेक्ट्रिक शॉक से बचाने के लिए, ठीक है। अभी आपको, आप जितने भी एक्टिविटीज करेंगे इस चैप्टर में, आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि ह्यूमन बॉडी जो है वो भी कंडक्टर है, ठीक है। अगर आपको करंट लगता है तो फिर आप, आप जब जमीन पे खड़े हैं, ठीक है, या आप जहाँ पे भी हैं, अगर सर्किट कंप्लीट हो रहा है, ठीक है, अगर सर्किट कंप्लीट हो रहा है तो फिर आपको शॉक लगेगा, ठीक है। तो इसीलिए जब भी आप काम करें इलेक्ट्रिसिटी के साथ, आप बहुत ही ज्यादा संभल के करें, ध्यान से करें, ठीक है, बड़ों के हेल्प से करें। चलिए ये चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिया, समरी देख लेते हैं। Electric cell is a source of electricity, ठीक है। An electric cell has two terminals, positive terminal और negative terminal. Electric bulb has a filament that is connected to its terminal, ठीक है, और जो कि सर्किट कंप्लीट होने पे लाइट अप होता है। उसके बाद में an electric bulb glows when electric current passes through it. Electric bulb कब ग्लो करता है? जब उससे इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिक करंट पास होता है। In a closed electric circuit, the electric current passes from one terminal to the of the electric cell to the other terminal, ठीक है। एक क्लोज्ड इलेक्ट्रिक सर्किट में जो हमारा इलेक्ट्रिक करंट है वो एक टर्मिनल जो इलेक्ट्रिक सेल के एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल पे पास होता है, ठीक है, और Circuit को कंप्लीट करता है। Switch is a simple device that is used to either break the current, uh, sorry, circuit और टू कंप्लीट इट, ठीक है। तो स्विच क्या है? सिंपल डिवाइस है जो ईदर हमारे Circuit को कंप्लीट करता है या फिर ब्रेक करता है। Materials that allow electric current to pass through them are called conductors and materials that do not allow electric current to pass through them are called. Okay, done. चलो अब हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी हम आ जाते हैं एक्सरसाइजेस पे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर वन से शुरू करते हैं। A device that is used to break an electric circuit is called. अभी अभी हमने डिस्कस किया ना, क्या होता है वो डिवाइस जो हमारे electric circuit को ब्रेक करता है, क्या बोलते हैं उसको, अभी उसके बारे में बात की, स्विच, ठीक है। फिर an electric cell has, electric cell में कितने टर्मिनल्स होते हैं? An electric cell has two terminals, ठीक है। कौन कौन से? पॉजिटिव टर्मिनल और नेगेटिव टर्मिनल, ठीक है। टू पे आ जाते हैं, मार्क ट्रू और false for the following statement, okay. First क्या है? An electric current can flow through metals, true या फॉल्स? ट्रू, ठीक है, क्योंकि मेटल्स जो हैं कंडक्टर्स हैं और हमें पता है कि electric current जो है कंडक्टर्स से पास हो सकता है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्या है? Instead of metal wires a jute string can be used to make a circuit. Metal wire के जगह हम जूट के धागे को यूज कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि वो एक इंसुलेटर हो जाएगा, तो हमारा Circuit कंप्लीट नहीं होगा। तो this statement is false. Next is electric current can pass through a sheet of thermocol. Uh, देखो अभी हमने जब एक एक्सपेरिमेंट किया था स्विच बनाने का, तब भी तो हमने एक थर्मोकॉल लिया था। अगर थर्मोकॉल से Electricity पास हो जाती तो वो स्विच का कोई मतलब नहीं रह जाता है ना, तो हमें वो स्विच बनाने की जरूरत ही नहीं पड़ती, मतलब हमारा Circuit तो वैसे ही कंप्लीट हो रहा है। तो उसका मतलब क्या है कि थर्मोकॉल हमारा इंसुलेटर है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट भी फॉल्स है।
क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। Explain why the bulb would not glow in the arrangement in shown is this picture. तो इस पिक्चर में हमें एक इलेक्ट्रिक सर्किट दिखाया है जिसमें ये सेल है, बल्ब है और यहाँ पे एक टेस्टर दे रखा है, ठीक है, जिसका ये वाला पार्ट वुड का या फिर प्लास्टिक का बना हुआ है, ठीक है। तो क्या होगा, अब हमारा इलेक्ट्रिक सर्किट कंप्लीट नहीं हो रहा, ठीक है, क्यों? क्योंकि इंसुलेटर आ गया बीच में, ठीक है, तो इसी वजह से हमारा करंट जो है वो फ्लो नहीं करेगा, बल्ब ग्लो नहीं होगा। डन। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे आ जाता है। Complete the drawing to indicate where the free ends of the two wires should be joined to make the bulb glow. ठीक है, तो आपको एक ड्राइंग दी गई है जिसमें कि आपको इस ड्राइंग को कंप्लीट करना है, ठीक है, to make the bulb glow. ठीक है, तो आपको क्या करना है, आपका जो वायर है यहाँ एक टर्मिनल से कनेक्टेड होना चाहिए, ठीक है, और दूसरा तो हमारे दूसरे टर्मिनल से है ही कनेक्टेड, और फिर जो ये वाला वायर है ये बल्ब के दूसरे टर्मिनल से कनेक्ट होना चाहिए, ठीक है, डन। अब फिफ्थ पे आ जाते हैं, what is the purpose of using an electric switch. अब इलेक्ट्रिक स्विच हम क्यों यूज करते हैं, हमने इलेक्ट्रिक स्विच के बारे में बहुत सारा डिस्कस किया है, ठीक है, ये आप खुद आंसर करेंगे। Name some electrical gadgets that have switches built into them. बहुत इजी है, आपके अराउंड ही बहुत सारी ऐसी चीजें मिल जाएँगी जिन पे आ, कुछ ऐसे जो इलेक्ट्रिक गैजेट्स जिन पे कि स्विचेस होते हैं, ठीक है, तो ये आप लोग खुद कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आप लोग खुद करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आ जाते हैं। Would the bulb glow after completing the circuit shown in picture और 12.14 if instead of safety pin we use an eraser? तो क्या अगर ये सेफ्टी पिन की जगह हमने अगर इरेजर यूज किया तो हमारा इलेक्ट्रिक सर्किट जो है वो कंप्लीट होगा? कंप्लीट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हमारा इरेजर जो है वो इंसुलेटर है, ठीक है, तो फिर बल्ब ग्लो नहीं करेगा। डन। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ जाते हैं। Would the bulb glow in the circuit shown in this picture? No, the bulb will not glow. ठीक है, नेक्स्ट पे आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। Using the conduction tester on an object it was found that the bulb begins to glow. Is that object a conductor और इंसुलेटर? जब कंडक्शन टेस्ट हो रहा था तो क्या हुआ कि बल्ब ग्लो करने लगा है, ठीक है, तो अब आपको ये बताना है ऑब्जेक्ट कंडक्टर है या इंसुलेटर है। पहले आप ये याद कीजिए कि कंडक्टर क्या होता है और इंसुलेटर क्या होता है, ठीक है, और कौन से कंडीशन में बल्ब ग्लो करेगा, ठीक है, तो ये आप लोग खुद करेंगे, इजी है।
क्वेश्चन नंबर नाइन पे आ जाते हैं। Why should an electrician use rubber gloves while repairing an electric switch at your home? ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, इस पे हमने बात की कि हमारी जो बॉडी है वो भी कंडक्टर है। ठीक है, तो अभी उस अगर बाय चांस हमें करंट लगता है, ठीक है, तो सर्किट कंप्लीट, सॉरी, तो <clears throat> हमारा सर्किट कंप्लीट नहीं होना चाहिए, तो इसीलिए उस सर्किट को ब्रेक करने के लिए इलेक्ट्रीशियन रबर ग्लव्स पहनता है। ठीक है, very important question. Question number ten, the handles of the tools like screwdrivers and pliers used by electricians for the repair work usually have plastic or rubber, rubber covers on them. ठीक है, can you explain why? तो इसका आंसर भी कुछ नाइन्थ वाले के जैसा ही सिमिलर होगा। ठीक है, तो ये आप लोग खुद आंसर करेंगे, तो ये भी होमवर्क। तो दो क्वेश्चन आज आपके होमवर्क है, question number ten and question number five. ठीक है, तो हमारा ये चैप्टर भी आज कंप्लीट हो गया है। ठीक है, आई होप आपको सब क्लियर है, सब समझ में आया। ठीक है, चलिए <clears throat> थैंक यू एवरीवन, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नए चैप्टर के साथ।